नमस्कार मित्रों स्वागे थे सिद्ध टोट की चैनल पर आप सबका एक बार फिर से वेब साइट से ले करके यूट्यूब से ले करके न्यूज पेपर तक में मैगजीन्स तक में आपको ऐसे इस्तिहार देखने को ऐसे छोटे-छोटे विज्यापन देखने को मिल जाएंगे जहां लिखा होगा पैसा नहीं इनाम लोगा पैसा काम होने के बाद एक घंटे में किया कराया वशी करण और पतह नहीं क्या क्या सोतनसर छोटकारा आदी सब कुछ हो आपका करवा देते हैं एक घंटे में पैसा नहीं ले रहे हैं आपसे वही नाम ले रहे हैं आप में से बहुत सारे लोग ऐसे दावे देख करके जरूर यहां तक चले जाते हैं और इसके बाद शुरू होता है उनका असली खेल असली खेल में क्या वो पहले आपसे थोड़ थोड़े पैसे छोटे छोटे मांट में लेते रहते हैं वो आपसे पूजा सामग़े के नाम पर दान के नाम पर छोटे छोटे पैसे आपसे मांगते रहते हैं और उन पैसों को आप देते रहते हैं क्योंकि आपको यह लग रह है कि ये तो पैसा भी ले ही नहीं दे तो वो पैसा है जो मेरी पूजा में लगना है तो आप थोड़े-थोड़े पैसे करके 20000 3000 5000 5000 गरें उन्हें देते रहते हैं और वह इस तरह से पैसे ले रहा हैं बाद में फिर काम नहीं ह reply फिर आप से कह देंगे वैसा कर देंगे या फिर वो आपके number को ही block कर देते हैं और reply ही नहें देते फिर उस पर यानि कुछ भी तो कर सकते हैं बहुत आशानी से और आप बस क्योंकि आप परेशान हो क्योंकि आपके साथ में सच में समस्या हो गई है तो उस समस्या से बचने के लिए आपने एक रास्ता सोचा था एक रास्ता चुना था और उस रास्ते पर आप जाना चाहते था और आप गये भी लेकिन एक ऐसे रास्ते पर आप पहुँच गये या किसी ऐसे व्यक्ति के जाल में पहुँच गये जो कि आपको उल्चा के वहा और ज्यादा परशान कर दिया के एक तरफ तो आप परशानी में थे ही साथी साथ आर्थिक नुकसान भी हुआ और उसकी गोई भरपाई नहीं यह थोड़े-थोड़े पैसे ले करके या फिर आधे पैसे पहले आधे पैसे काम के बाद ये सब आपको सिर्फ तरीके हैं भर्माने के पैसा जो पूजा पाठ का जो पैसा लगना है वो पैसा एक बार लगना है एक बार में लगना है उसमें आधा पैसा पूरा पैसा ऐसा ये सब नहीं किया जाता है जो लगना है वो एक बार में आपको बता दिया जाएगा यदि कोई व्यक्ति आपसे पूरा पैसा एक बार बताता है कि हम इतना लिंगे और यही हमारी फीस है तो वो फीस है, बहुत सारे लोग हैं लिखेंगे फीस नहीं इनाम लूँगा अब वो कर रहे होंगे कुछ ऐसा फीस नहीं इनाम लूँगा इनाम का क्या मतलब हो तो आप किसको खुश करना चाहते हो आप नाटक कमपनी से तो नहीं हो कि आप अभिने करोगे आप नाच गाना करके दिखाओगे और सामने वाला खुस हो जाएगा और खुस हो करके वो राजा की तरह आपको पैसे दे आप पर पैसे लुटाए तो ऐसे तो होती नहीं चीजें तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको इस तरह की जहां से कोई देता है कि गंटे में आपकी चीजें हो जाएंगी दो गंटे में हो जाएंगी या फिर कोई आधा पूरा की बात करे आधा पहले आधा बात में या कोई नाम की बात करे तो वो सीधा सीधा जूट बोल रहा है ऐसे के चक्कर में न पढ़िए ऐसा आपको कभी भी लाब नहीं दे सकता है मेरे यहां मैं बताओं तो अगर हमारे यहां से कोई आता है और वो इस तरह की कोई भी चीज करता है करवाता है तो उसको साब चीजें बता दी जाती है होना है तो भी नहीं होना है तो भी हम कितनी बार प्रयास कर सकते हैं वो भी, प्रयास करना जरूरी है की नहीं वो भी और ना करें तो क्या होगा वो भी, सारी बात उनको बता दी जाती है कितना समय लगेगा क्या उतने समय के लिए धैर है ये बात आपको खुद सोच लेना है कोई कम यह जादा कर रहा है कोई पैसे इधर उधर कर रहा है तो फिर वो जाने और आप जाने मैंने आपको हमेशा बताया कि आप जाते ही खुद यह सज़स्ट ना करें कि आपको यही कारे करना है यह कराना है आप अपनी समस्या बताएं सामने वाले को चेक करने दे और चेक करने के बाद फिर वो आपको बताए कि इसमें क्या करना चाहिए और आपको जन्मिन लगे बाद तो आप उसमें आगे बढ़िए नहीं तो न बढ़िए ठिक और सबसे जरूरी बात ही इसमें यही है कि अगर आपकी कुंडली नहीं देखी जा रही है तो कोई भी व्यक्ति कैसे कुछ कर रहा चाहता है देखिए पहले के समय में व्यक्ति जाता था अगर तांत्रिक के पास गया है तो भी तांत्रिक उसका हाथ देख करके, उसका माथे की लकीरें देख करके, उसकी आखों में देख करके, बहुत सारी चीजों को पता लगा लेते थे माथे की लकिरों से भी पढ़ा जाता है हाथ की लकिरों से भी पढ़ा जाता है पैर की लकिरों से भी पढ़ा जाता है चेहरे की बनावट से भी बहुत कुछ पढ़ा जाता है क्योंकि आप किस लगन के हैं उसी लगन के आधार पे आपका सरीर बना है तो सरीर देखकर के ही लगन का अंदाजा तो वैसे भी हो जाता है और फिर आप कब पहुँचे हैं उस तांत्रिक के पास या उस जोतिसी के पास वो उस लगन को देखते हैं तो इससे ही बहुत कुछ पता चल जाएगा अगर लगन की मित्रता है तो बहुत सारा काम तो वैसे ही हो जाएगा लगन ही अगर एक दुसरे का पोजिट निकल गए तो वहाँ भी काम खराब तो ये बातें थी जब ये फिजिकल ही ऐसे आमने सामने लोग आते थे तो देख करके जान लेनी की जो प्रविती थी वो सब थी आज नहीं है आप आप आउनलाइन कर रहे हैं आउनलाइन करवा रहे हैं चीजों को जब आउनलाइन चीजें हो रही हैं तो आप समझिए कि आप के लिए क्या बहतर है वो आपको आपके इस चैनल के माध्यम से आपको बता रहा हूँ इस पर आप सोच विचार करके फिर आगे बढ़ें मैं हमेशा कहता हूँ जब आपका समय अच्छा हो तब ही आपको उपाए करना कराना चाहिए समय बिगड जाएगा फिर आप उपाए करने जाते हो तब तो आपकी मान से खाला थी अच्छी नहीं है तो फिर सब काम खराब हो जाएगा अच्छे समय में आगे वाले समय के जानकारी ले करके उसके नुसार अपनी तयारी कर लें तो ये आपके लिए और आपके भविश्य दोनों के लिए बेतर होता है इन बातों को ध्यान रखीगा तो कोई दिक्कत नहीं आगी उम्मीद करूँगा आपको ये जानकारी पसंद आई हो ऐसी ही और जानकारी ये पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें साथी नोटिफिकेशन बेल को आउन करें मिलते इंगली वीडियो में तब तक के लिए नमसकार खुश रहिए